आप लोगों के पास Redmi Note 13 5G and Poco X Neo 5G है तो आपके लिए नया सॉफ्टवेयर अपडेट जो इंडिया में रोल आउट होना यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। अब मैं इस अपडेट का स्क्रीनशॉट के साथ जो है इसके फीचर्स के बारे में बात करने वाला हूँ कि इस अपडेट में आपको क्या क्या चेंज देखने को मिलेगा। साथ में इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है Redmi 13 5G and Poco M6 Plus 5G के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इस डिवाइस के लिए भी यहाँ पर इंडिया में नया सॉफ्टवेयर अपडेट जो वो रिलीज़ हो चुका है। तो उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो का एंड तक देखिए, वीडियो पसंद आए तो Like कर दीजिएगा एंड चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। Hyper os के रिगार्डिंग हर अपडेट की न्यूज़ आपको चैनल पर देखने को मिल जाएगी। और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आइए ज्वाइन कर लीजिए। चलिए अब शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पर रेडमी के 13 5G and Poco M6 Plus 5G के बारे में। Redmi 13 5G and Poco M6 Plus 5G के लिए इंडिया में जो ये अपडेट रिलीज हुआ है इसका वर्जन आपको चेकआउट करा देता हूँ। इसका वर्जन आपको देखने को मिलता है one point zero point eight point zero U N U I N X M. और जो ये अपडेट है वो पब्लिक में भी मिलना स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पर अपडेट साइज़ की अगर हम बात करूँ तो three seventy two M B का, तीन सौ बहत्तर एम बी का अपडेट साइज़ आपको देखने को मिलता है। और क्या चेंज है इसमें, तो इसमें एक ही चीज़ मेंशन किया हुआ है कि अगस्त 2024 का लेटेस्ट एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच आपको दिया गया और डिवाइस की सिक्योरिटी बढ़ाई गई है, थोड़ा परफॉर्मेंस के ऊपर यहाँ पर काम किया गया इस अपडेट के अंदर। और इसमें आपको कुछ खास यहाँ पर देखने को नहीं मिलने वाला। तो अगर आपके पास ये स्मार्टफोन है Redmi 13 5G and Poco M6 Plus 5G, तो आप चेकआउट करके अपडेट कर सकते हैं। आपके डिवाइस में जो है ये नया सॉफ्टवेयर अपडेट जो है रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। One point zero point eight point zero वाला अपडेट ये रिलीज हुआ है। अगस्त का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिल जाएगा। तो यही चीज़ आप सभी को देखने को मिलती है। देखने को मिलता है Redmi Note 13 5G and Poco X6 Neo 5G। तो Poco X6 Neo 5G and Redmi Note 13 5G के लिए एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट आया जिसका वर्जन है Hyper OS one point zero point ten point zero U N Q I N X M और तीन सौ बाईस एम बी का जो है अपडेट साइज़ देखने को मिलता है। और रही बात इस अपडेट में क्या है, तो आपको यहाँ पर साफ साफ मेंशन किया हुआ है कि सिक्योरिटी पैच आपको अगस्त के महीने का देखने को मिल जाएगा। लेटेस्ट एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच दिया गया है एंड साथ में जो है आपके डिवाइस में एक लॉक स्क्रीन एडिट का जो है यहाँ पर कस्टमाइजेशन का फीचर दिया गया है। अब ये जो सेकंड फीचर यहाँ पर मेंशन है, ये फीचर कैसे काम करता है इसको मैं प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ। तो ये फीचर कैसे काम करेगा, इसके लिए आपको अपने सेटिंग के अंदर आना है। सेटिंग में आने के बाद लॉक स्क्रीन में जाइएगा और यहाँ पर आपको मिलेगा press and hold to edit का फीचर। इसको यहाँ से बाय डिफॉल्ट इनेबल करा हुआ मिलेगा कंपनी की तरफ से। दरअसल ये फीचर कैसे काम करता है, देखिए अगर आप लॉक स्क्रीन के ऊपर है और यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं लॉक स्क्रीन पे, तो आपको जो है ये कस्टमाइजेशन का ऐसे वाला फीचर देखने को मिल जाता है। आप चाहते हैं कि लॉन्ग प्रेस करने पर जो है ना इस तरीके का ये चीज़ ना आए आपके लॉक स्क्रीन के ऊपर, तो आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं। इसको कैसे ऑफ करना है, तो इसके लिए आपको सिंपली क्या करना होता है कि लॉक स्क्रीन वाले सेक्शन के अंदर आके जो है ना यहाँ पर आपको press and hold to edit वाला जो ये मिलेगा इसको यहाँ से ऑफ कर देंगे ना, तो अब देखिए मैं यहाँ पर लॉक स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करके रखूँगा और देखिए ये यहाँ पर जो है अब काम नहीं कर रहा है। मैंने लॉन्ग प्रेस करा हुआ है पर ये काम नहीं कर रहा है। तो ठीक इसी तरह जो है ये यहाँ पर काम करता है। तो आप इसको टर्न ऑन भी रख सकते हैं या टर्न ऑफ भी रख सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो ये दो ही चेंज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा आपके Redmi Note 13 5G and Poco X6 Neo 5G के अंदर।
दोबारा वर्जन बता देता हूँ, one point zero point ten point zero U N Q I N X M version है, तीन सौ बाईस एम बी का अपडेट साइज है और अगस्त का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है and press to hold to edit का फीचर भी देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आप सभी को बता दी है। एंड मेरा ये टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर भी मैंने इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी पोस्ट डाल रखा है, तो आप लोग आके हमें यहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो यही कुछ देखने को मिलता है और अपडेट जो है वो सबको मिलना स्टार्ट हो चुका है। तो अपने Redmi Note 13 5G and Poco X Neo 5G के अंदर जाकर चेकआउट कर लीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।